नमस्ते आई चेवियन इंदू असिस्टन प्रोफिसर डिपार्टमेंट ओफ साइंस एंड टेक्नोलोजी फेकल्टी ओफ एड्यूकेशन और मैथलोजी जैयोत्ती विद्याफिट विमन्स उनिवर्सिटी तूड़े आई विल डिस्कस एक्स्क्लूसीव ओर गेट तो लेस्स स्टार्ट एक्स्क्लूसीव ओर गेट के अंदर जो आउट्पुट होता है वह होता है हमारा एक्स्क्लूसीव ओर गेट है तो उसका जो आउट्पुट होगा वह क्या होगा एक्स्क्लूसीव ओर बी मिन्स की इन्पुट यहां पर एबी है तो आउट्पुट में क्या मिल है a x जो और b equals to है a bar b plus a b bar तो जब हमारा input 0 0 है मिन्स की when a equals to 0 and b equals to 0 तो उस condition के अंदर exclusive or gate का output क्या होगा 0 into 0 का bar plus 0 bar into 0 मिन्स की 0 into 1 1 into 0 तो क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा 0 plus 0 क्या हो जाएगा 0 तो जब भी exclusive or gate के दोनो input low है तो उस condition में output भी क्या मिलता है यहाँ पर एक short trick आपको बताती हूँ कि exclusive or gate के अंदर जब भी inputs क्या होगी inputs की value क्या होगी same होगी तो उस condition के अंदर output में हमें क्या मिलेगा low output मिलेगा और जब inputs की value same नहीं होगी तो उस condition में output हमें क्या मिलेगा high मिलेगा तो देखिए जब 0 0 है तो उस condition में exclusive or gate का output क्या है 0 जब value 1 1 है तो उस condition में क्या होगा exclusive or gate का output 0 जब 0 into 1 है तो उस condition में क्या होगा 1 और 1 और 0 है तो उस condition में क्या होगा वन तो मिन्स की जब same input पर यह output में क्या दे रहा है जिरो दे रहा है different inputs पर यह output में क्या दे रहा है वन दे रहा है अब देखते हैं बीस्टी कोड देखते हैं exclusive or git का कि आई triple library का 1164 package हम लोग यूज कर रहे हैं यहां पर entity declare किया है entity के अंदर entity का नेम क्या दिया है एक जो टू इस पोर्ट के अंदर inputs कौन कौन से आगए a b और y हमारा क्या हो गया output हो गया देन इसको terminate कर दिया देन entity को क्या कर दिया end कर दिया end करने के लिए end keyword लिखेंगे देन उसका entity का नेम लिखेंगे देन semicolon के तुरूस को क्या कर देंगे terminate कर देंगे देन अब architecture body लिखते हैं तो architecture का name क्या हो गया data flow किसका है यह एक जो गेट कर लिख रहे हैं तो यहां पर entity का name क्या था एक जो टू था ना तो यहां पर भी क्या होगा एक जो टू आजये आएक है आर्किटेक्चर डेटा फ्लॉ ओ एक जो टू एज तो डेटा फलो आर्किटेक्टचर का नेम हो गया एक जो टू क्या है entity का name तो इसको बिगिन करेंगे दिन वाई के थो उसको terminate कर देंगे अब देखते हैं simulation waveform देखते हैं किसका? एक्जोरगेट का तो एक्जोरगेट के इंदर हमने देखा था कि जब भी inputs same होंगे तो उस condition के इंदर output हमें क्या मिलेगा? 0 मिलेगा तो इसके इना देखो जब हमारे inputs 1 1 है तो उस condition में output क्या मिल रहा है? 0 मिल रहा है जब हमारे inputs क्या है? 0 और 1 मिज़की different है तो उस condition के इंदर output हमें क्या मिल रहा है? high मिल रहा है तो इस परकार हमें waveform के थूँ पता चल रहा है कि जो हमने एक्जोरगेट डिजाइन किया है वो बिलकुल सही है I hope you are satisfied with my digital session if you have any query please mention in the comment box I will resolve it on the live session thank you